पिता और बेटी की दिल छू लेने वाली कहानी एक दिन एक लड़की ने अपने पिता से पूछा पापा, क्या आप कभी मेरी वज़ा से रोए हैं? उसके ऐसा पूछने का कारण ये था कि उसने कभी भी अपने पिता को रोते हुए नहीं देखा था इस सवाल के जवाब में पिता ने कहा हाँ, एक बार ऐसा कुछ हुआ था जब तुमारी वज़ा से मैं रोया था यह सुनकर लड़की उस बात को जानने के लिए उत्सुक हो गई कि आखिर वे क्या बात थी जिसने उसके पिता को रुला दिया था इस उत्सुकता को शान्त करने के लिए पितावय किस्सा सुनाने लगा बात उस समय की है जब तुम आठ महिने की थी एक दिन मैंने तुमारे सामने तीन चीजे रखी एक पैन, एक सिक्का और एक खिलोना मैं यह जानना चाहता था कि तुम इन चीजों में से क्या उठाओगी उनमें पैन बुद्धी मता का परतीक था सिक्का धन का और खिलोना मनुरंजन का परतीक था मैं यह सब बस एक जिग्यासा के कारण कर रहा था मेरे लिए यह जानना बहुत रोचक था कि मेरी बेटी के लिए आगे जाकर क्या सबसे अधिक मायने रखेगा मैं तुम्हारे सामने बैठकर बेसबरी से तुम्हारे अगले कदम का इंतजार कर रहा था मैंने देखा कि कुछ देर बैठकर तुम इन चीजों को देखती रही फिर गुटने के बलपट चलते हुए उनकी और पड़ी जब मैंने तुम्हें आगे बढ़ते हुए देखा तो मेरी धड़कने मानो रुक सी गई लेकिन अगले ही पल तुमने उन चीजों को अपने हाथ से एक तरफ हटा दिया और आगे बढ़कर मेरी गोद में चली आई बस यही वो पल था जब मेरा दिल भर आया था और तुमारी वज़ा से मैं रो पड़ा था यह किस्सा सुनकर लड़की की आँखों में आसू आ गए दोस्तों आपको ये पिता और बेटी की कहानी कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं और अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें आपका बहुत बहुत धन्यवाद